इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी एल-bacteri oz-oral suspension एक combination दवा है जिसका इस्तेमाल diarrhea यानि की dust और पेचिश के इलाज के लिए किया जाता है यह infection का इलाज करने के लिए micro-organism की वृद्धी की रोक थाम करता है यह संक्रमन के दर्दनाक लक्षनों से भी आराम दिलाता है एल-bacteri oz-oral suspension एक डॉक्टर के पर्चे की दवा है जिसे डॉक्टर के पर्चे के अनुसार या डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लिया जाना चाहिए इसे भोजन के साथ लिया जा सकता है लेकिन बहतर प्रभाव के लिए इसे एक निश्चित समय पर लिया जाना चाहिए इसे बताय गए डोस से अधिक न लें क्यूंकि इसकी ओवर डोस आपके शरीर पर नुक्सान दायक असर कर सकती है अगर आप एक खुराक लेना भूल जाते हैं तो याद आने पर इसे तुरंत लें यदि आप बहतर महसूस करते हैं तब भी बहतर रिकवरी सुनिश्चित करने के लिए इलाज पूरा करें एल बैक्टेरी ओजेड ओरल सस्पेंशन के कारण मिचली आना, उल्टी, पेटदर्द, भूख में कमी, सिर्दर्द, आदी जैसे कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं ऐसे किसी भी साइड इफेक्ट को दूर करने के लिए सलाह दी जाती है कि पोशक संतुलित आहार खाएं और खूब सारा तरल पदार्थ पिएं अगर इन में से कोई भी साइड इफेक्ट बढ़ जाते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें अगर आपको किसी अलजिक रियेक्शन यानि की चिकते, खुजली, सूजन, सांस, फूलना, आदिक का अनुभव होता है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको अपने लिवर या किड्नी में कोई समस्या है, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए साथ ही, अगर आप किसी स्वास्थि स्थिती के लिए कोई दवा ले रही हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टरों से भी परामर्ष करना चाहिए शराब पीने से बचें क्यूंकि इस दवा से अत्यधिक चक्कर आ सकते हैं आम तोर पर यह आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को प्रभावित नहीं करता है लेकिन यदि आपको नींद आ रही है या चक्कर आ रही है तो आपको ड्राइव नहीं करना चाहिए अगर आपको दवा से ग्यात अलजी है तो आपको इस दवा का इस्तिमाल करने से बचना चाहिए आपको अपनी बीमारी के लिए एक वैकल्पिक दवा लिखने के बारे में डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद